पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आश्याना के अलावा देश भर के कई ऐसे राज और बात जब जम्मू काश्मीर की हो तो नरेंद्र मोदी और अमित्सा पूरे तरीके से लग जाते हैं कि इस राजी को कैसे आगे बढ़ाना है धारा 370 जब से जम्मू काश्मीर में हटी है तब से वहां के डेवलोप्मेंट और वहां के जो रोजे रोजगार हैं उनमें बढ़ुत्री को लेकर नरेंद्र मोदी की सरकार काफी लगी हुई है और देखिए अमित्सा की बात जब आती है तो उनकी चाड़क के नीती और उनकी जो मैनुफेस्टो है जो उनका मैजिक है वो कही न कहीं काम आने लगता है जम्मू कास सवाल विपक्षी गडबंधन महागडबंधन के तरफ से खूब उठते रहे हैं कि बाई 2024 का लोकसभा का चुनाव है वहाँ पर जो एंडिया एलाइंस के गडबंधन और घटक दल हैं उनके साथी वहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं भारते जनता पार्टी ने अपना कैं बिदान सवा का चुनाव चम्मू कासमीर में हम करा देंगे अमित्सा कहते हैं कि बिदान सवा का चुनाव को लेकर तयारी शुरू हो चुकी है फिर इसके बाद सरकार के वादों के मुताबित केंद्र सासित प्रदेश को राजी का दरजा दिया जाएगा ग्रे मंत्री ये जाते कई न्यूज चैनल और कई जो एजनसिया है उस एजनसी के में इंटरव्यू के दुरान वो कहते हैं 36 गड़ में नकसलियों की समस्या को लेकर यूनिफॉर्म सिविल कोड यानि UCC के बारे में भी अमित्सा बोल रहे थे वो कह रहे थे कि अगले 5 साल में देश में UCC क लागू कर दिया जाएगा देश में एक साथ सभी चुनाओं भी कराए जाएंगे इसके साथ ही शाह ने ये भी कहा कि देश में अगले 2-3 साल में नकसलियों को पूरी तरीके से खतम कर दी जाएगी देखे शाह ने मड़ी पूर हिंसा को लेकर जमू कास्मीर के मसले तक पर सभाचित की है जमू कास्मीर को बिदान सभाच चुनाओं के बाद राजी का दर्जा मिलेगा ये अमित्सा का मुख के एजेंडा में से एक है साथ पी टी आई जो एक निव जैजनसी है उसको इंटरव्यू दे रहे थे और इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि संसत्भव में कहा कि हम विदान सभाच चुनाओं के बाद राजी का दर्जा बहाल करेंगे चुनाओं खतम होने के बाद सरकार के इंडर शासित परदेश का राजी का दर्जा बहाल करने की पूरी प्रक्रिया शुरू करेगी साह आगे कहते हैं कि जम्मू कास्मीर में हमने परिसीमन क कि पूरी प्रक्रिया कर ली है क्योंकि परिसीमन प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही आरक्षन दिया जा सकता है हम सुप्रीम कोट की समय सीवह से पहले विडान सवा की प्रॉसेस पूरी कर लेंे शूप्रीम कोट 11 दिसम्बर 2023 को निर्वाचन आयोग को 30 सितंबर 2024 तक जमू काश्मीर में चुनाओ कराने का निर्देश दिया है अगले दो से तीन साल में नकसल की समस्याएं खतम हो जाएंगी अगले दो से तीन साल में यह समस्या देश बर में पूरी तरीके से खतम हो जाएगी मनिपूर के हिंसे पर भी उन्होंने कहा है कि सांतिय स्थापित करने का काम मनिपूर में करवाया जा रहा है मनिपूर में तीन मही 2023 से जाती है हिंसा जारी है अब तक 220 से जादा लोगों की वहाँ पर मौत हो गई है सुरक्षा कर्मी भी इसमें कई रूप से खायल है इतना ही नहीं अगले पांच साल में एक साथ चुनाव करानेंगे और UCC कानून लागू करने की भी बात अमिट्सा कह रहे हैं देश पर में एक साथ चुनाव कराने की चर्चाएं खूब होती है कि भाई देश में एक साथ चुनाव हो जाए लोग सबा और बिदान सबा का चुनाव एक साथ हो जाएगा प्रदान मंत्री कब तक रहेंगे क्या नरेंद्र मोदी को एक गुड जो रिटार्मेंट कहा जाता है उसकी तयारी भारते जनता पार्टी कर रहेंगे क्या रिप्लेस्मेंट के रूप में अमित्सा को तयार किया जा रहा है ये एक बड़ा सवाल हम आप तक छोड़े जाते हैं अपनी राय कमेंट में रखिए और जुड़े रहेंगे भारत लाइप पर देश दुनिया के तमाम खबरे आपको यूँ ही निरंतर मिलती रहेगी ब सटीक और मारक खबर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्डबाद